हलो फ्रेंडस आज मैं बहुत एजी दो तर आ के बनाना चिप्स की रैजिपी बनाadiumगी जो आप कभी भी घर में बना सकते है यह बहुत ही क्रिस्पी बनते है यह बहुत टेस्प्टी भी लगते है तो आआईए चीप्स बनाना शुरू करते हैं केले के चीप्स बनाने के लिए हमने यहाँ छे केले ले लिए है अब हम इन्हें हम बनाना को दोनों साइड से कट करेंगे अब हम इनको छील के लेंगे इस तरह से हम सभी बनाना छीलेंगे और तनने के लिए हमने क्यास की फ्लेम आउन करके तेल करम होने रख दिया है लो फ्लेम पे एक बनाना लेके हमने इसका अहरा छिलका उतार दिया है अब हमने चिप्स कटर लेके इसको हम लंबा लंबा काटेंगे हमने यहाँ ग्रेटर से चीप्स लंबाई में कट कर लिये हैं तेल को हम चेक कर लेते हैं तो हमार यहाँ तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें सभी चिप्स दाल देंगे कर दो कर दो कि ज कर दो थे जो कि इए को जा कर दो कर दो कि घूड़ा कर दें। हमें केले के चिप्स तलने के लिए तेल मीडियम हाई पर गरम चाहिए तो चिप्स अच्छे से तले जा रहे हैं अच्छे डाल दिये हैं हमने चिप्स को एक एक करके डाला है तलने के लिए जितने चिप्स कड़ाई में एक बार आ जाए उपने ही हमने यहां डाल दीए है क्यारे के लिके चिप्स को हम हाई फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे ये थोड़े से नीचे से सीख गए है अब हम इनको पलट देंगे और जब तक हमारी ये चित तलकर तयार होते हैं हम दूसरा केला इसी तरह से छिलकर काटकर हम तयार करेंगे हम एक साथ सब केले छिलकरने रख सकते हैं क्योंकि केले अगर कटे रहते हैं तो वह काले पड़ते हैं चिप्स अच्छे से हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब हम इनको निकाल लेंगे कल्ची को हम इस तरह से किनारे पर रोक लेंगे और एक्स्ट्रा तेल कड़ाई में वापस चला जाएं अब हम चिप्स निकाल देंगे और सभी चिप्स हम इसी तरह से एक एक डाल कर पेलेंगे अरे चिप्स यहाब गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अब हम इसे मिकाल लेंगे क्बाई खakinड़र कि अहाब मेंग और दे इसेश हो फिर थालhh काणी कर दो करें! करेंगाना है करेंगा करेंगा झाल揉 से, झाल 20-टाग साव長 कि नन्षे बेडि demokrat भी भी डज़ करें गोलिये नर हुआ सभी चीप्स हमने यहां तयार कर लिये हैं कच्चे केले के लंबे वाले चीप्स बनकर तयार है इनके उपर हम चाट मसला लाल मिर्च पाउडर मिक्स करेंगे डालेंगे अब हम यहां पर थोड़ा सा नमक भी डालेंगे और इनको मिक्स करेंगे बहुत ही कुरकुरे और टेस्टी चिप्स बने हैं अब हम यहां गोल राउंड वाले चिप्स बनाएंगे वो ग्यास की फ्लेम हम लो पर रखेंगे और तेल तो हमारा अल्रेडी गरम ही है अब हम केले का टॉप और बॉटम काटेंगे और इसका हम छिलका उतार देंगे इसका छिलका हटा दिया है जब अपने हाथ चिप्ची पे स्टिकी होंगे और आपको ज़रूरत लगे तो आप अपने हाथों को तेल भी लगा सकते हैं तो इसी तरह से पूरा बानाना छिल लेंगे नेक्स्ट एक बाउल में लेंगे हम चार टेबल स्पून पानी और इसमें दालेंगे हम एक टी स्पून नमक और हम दालेंगे चोथाई चमच हल्दी पावडर और इसे हम निक्स करेंगे इसी से बाना में बहुत अच्छा फ्लेवर भी आएगा और चिप्स में और कलर भी आएगा इसको अब हम साइड में रखेंगे और मार्केट में जो बाना चिप्स मिलते हैं न उसमें भी वो इसी तरह से पानी आड़ करते जाते हैं अब हम बाना को अब हम बाना को प्राउंड वाले शेप में डायरेक टेल में तो लेंगे तो इसे हम लगातार स्लाइस करेंगे टेल में यहाँ पर हमने ग्यास का फ्लेम मीडियम रखा है एक मिनिट हम फ्राइ होने देंगे उसके बाद हम इसमें फड़्ची चलाएंगे और उसके बाद हम साइड से थोड़ा थोड़ा हल्डी और नमक का पानी आड़ करेंगे तो फ्रेंट्स घबराएगा नहीं तेल ज्यादा नहीं उठलेगा बस हलका सा उठलेगा और इसके वजह से बनाना चिप्स में अच्छा सा प्लर और नमक आ जाएगा और इसी तरह से इसको हलका सा स्टर करेंगे आप चाहितो दो से तीन बैचे ये हल्डी और नमक वाला पानी एड़ कर सकते हैं तकरीबन छे से साथ मिनित लग जाते हैं इसको फ्राइ होने में आपको अपने आप ही पता चलेगा कैसे पता चलेगा जो बबल्स है ना वो सेटल हो जाएंगे और ये थोड़े से करा रहे हो जाएंगे मतलब जैसे आप इसको गुमाएंगे ये ना इसका क्रिस्पी ने इसका पता चलेगा तो बस इसको फ्राइ करते जाएंगे अच्छे से और बहुत ज्यादा गोल्डन ब्राउन तो करना ही नहीं है तो ये देखिए अच्छे से क्रिस्पी हो गए है हमने एक निकाल के देखा और ये निकालने के बाद भी थंडे होने के बाद भी और ज्यादा क्रिस्पी हो जाते हैं तो इसे अब हम निकाल लेंगे वाव कितने अच्छे लग रहे हैं लग रहे हैं ना बिल्कुल मार्केट से लाए हुए हमने इसे ताजा बनाए घर पे बिना किसी मिलावट बिना खराब तेल के तो बस ये रेडी हो गए है तो फ्रेंड्स ये थे मेरे आसान से स्नैक अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा थैंक यू सो मुच वाचिन मैं वीडियो प्रेंड्स ये बिना किसी मिलावट बिना किसी में वीडियो